नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप मालतीस कीचिन में आपका स्वागत है तो आज हम बनाने जा रहे हैं कद्दू का पाग तक कद्दू के पाग में क्या-क्या समगरी की जरूरत पड़ती है तो चलो देखते हैं एक किलो हमने कद्दू लिया है उसको छील के अच्छे से छोटो टुकड़े में काट लिया इसको और इसको रामकोला भी कहते हैं छीता फल भी कहते हैं बोपला भी कहते हैं इसको उबाले है भी थोड़ा सा मखान लिया है सक्कर लिया एककटोरी घी लिया है काजू है बदाम है पिस्ता है चिरउंजी है किस्मिस है इलाइची पाउडर है एक किलो हमने दूद लिया है अभी बनाना शुरू करेंगे गैस जलाके इसमें कूकर रखेंगे दो गिलास हमने पानी डाल दिया इसमें इसको अच्छे से पहले दो लिया था अब इसमें डालेंगे एक सीटी आने तक इसको ढखके रख देते हैं जब तक हमारा ये पकर राय कद्दू जब तक हम मसाला तयार कर लेते हैं अब इसको सेप्ट कर दें दूसरा का इसमें अब गी डालेंगे इसमें काजू बदाम डालेंगे अब क्यों किस्ता प्योमि मुस्य चे रहूंजीas किसमीज अब गैस बंद कर देते हैं यह हमारा पक गया मसाला इसको निकाल लेंगे यह हमारे मखाने इनको भी तलेंगे खोड़ा सा यह हमारा मखाना तल गया है अब इसको मिक्सी में डालके पीस लेंगे अब हमारा कदू पक चुका है अब इसको निकाल लेते हैं अब इसमें निकाल लेंगे हम अब ही कद्ध्यों को कला रही है मैस किया हुआ कद्दू अभी इसमें डाल देते हैं अभी इसमें सक्कर डालेंगे और इसमें ड्राइफूड भी सब डाल देते हैं यह मखाना हमने मिक्सी में हलका दरदरब पीछ लिया है इसको भी डाल देते हैं इसमें अभी दूड डालेंगे अभी इलाइची पाउडर डाल रहे हैं अभी इसको पांच मिनाट तक पकाएंगे दूड के साथ अब हमारा पाग पक चुका है अच्छे से हमारा पाग बनके रेडी हो गया है इसे नवरात्री आ रही है ब्रत में खा सकते हैं यह का दसी में खा सकते हैं कोई भी ब्रत में खा सकते हैं तो हमारे रेसीपी आपको कैसी लगी यदि हमारे रेसीपी आपको अच्छी लगी तो लाइक कीजिए सेर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट करके हमें बताएं मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्नमत